बड़वानी नर्मदा नदी इन दिनों खतरे के निशान से ऊपर बह रही है। वर्तमान की बात करें तो आज की स्थिति में नर्मदा का जलस्तर 131 मीटर से ज्यादा है, जिसके चलते राजघाट टापू में तब्दील हो चुका है। कई घर डूब गए हैं, जिसके कारण करीब पूरी बस्ती खाली हो चुकी है, लेकिन सत्रह परिवार ऐसे हैं जो आज भी टापू बने राजघाट में डटे हुए हैं। चारों ओर पानी ही पानी, न बिजली न सड़क, फिर भी अपने मवेशियों और बच्चे बुजुर्गों के साथ राजघाट में ही रह रहे हैं। उनका कहना है मुआवजे की राशि नहीं मिली, प्रशासन टीन शेड में रहने को कहता है, जहां मवेशियों के साथ रहना संभव नहीं। वहीं इस मामले में बड़वानी एसडीएम घनश्याम धंगर का कहना है कि लगातार बढ़ रहे जलस्तर को देखते हुए नर्मदा से लगे क्षेत्रों में आवाजाही पर प्रतिबंध लगा दिया गया है और जहां भी लोग पानी से घिरे हैं उन्हें रेस्क्यू किया जा रहा है। राजघाट में टापू बनने के बाद भी जो सत्रह परिवार डटे हैं उन्हें भी जल्द रेस्क्यू किया जाएगा। MP news cast जिला ब्यूरो चीफ धर्मेंद्र केवट।
जो लोग स्नान के लिए या नर्मदा मैया के दर्शन करने के लिए जाते हैं और कुछ लोग ब्रिज पे भी जाते हैं तो बढ़ते जल स्तर को देखते हुए इसको प्रतिबंधित किया हुआ है। साथ ही क्षेत्र में कोई लोग यदि बचे हुए हैं, कहीं पे टापू।
जलस्तर बढ़ा है, टापू बनाया राजघाट, क्या कहो?
एक तो हर बार यही स्थिति होती है, टापू बनता है फिर नाव अटैच होती है, जो अभी बताया था जैसे कि रास्ते वगैरह का नहीं निर्माण होना, ये तो ठीक है, एक अलग बात है, पर बाहरी संघर्ष जो 2019 में जो बाढ़ आई थी उसके चलते, संघर्ष के चलते हमें जो दुकानदारों को प्लॉट दिए गए थे उसका भी आज तक जगह नहीं बताई, केवल कागजी प्लॉट दे दिए गए हैं। ऐसे ही संघर्ष के बाद बाईस प्लॉट दिए हैं यहाँ पे, छोटे प्लॉट, और पर पाँच अस्सी का लाभ अभी तक नहीं मिला, जिसके लिए हम लोग यहाँ पे डटे हुए हैं। और
अभी क्या स्थिति है राजघाट की?
अभी पूरी तरह टापू बन गया है, आना जाना केवल नाव से है यहाँ पे।
आ, प्लाट कौन सी दुकानें लगती थी आपकी?
और यहाँ पे जैसे किराना दुकानें थी, जो पुरानी दुकानें थी, नारियल वगैरह सभी तरह की अलग अलग प्रकार की दुकानें थी।
बिजली पानी वगैरह कुछ भी नहीं है?
यहाँ पे तो बिजली पानी तो कब से उन्नीस से बंद है, दो हज़ार उन्नीस से बंद है, आज तक चालू नहीं है, बिजली पानी की कोई व्यवस्था नहीं है।
उनमें नर्मदा जल स्तर तेज़ी से बढ़ा है, राजघाट टापू बन चुका है, क्या हालात है अभी?
जी। अभी भी सत्रह परिवार टापू में बसे हुए हैं राजघाट के, और ये सालों से इनकी मांग है कि हमारा पुनर्वास आज तक नहीं किया गया। 2017 में भी पंचनामे दल प्रभारी वगैरह गठित हुए और 2019 में एक टीम गठित हुई थी, अनुविभागीय अधिकारी, कार्यपालन यंत्री, भूअर्जन अधिकारी। उस टीम के द्वारा यहाँ पर जो भी राजघाट में लोग बसे हुए थे उनका सर्वे भी किया गया, उनके पंचनामे वगैरह बनाए गए और उनको पाँच लाख अस्सी हज़ार और प्लाटों की जो देना था लाभ वो भी दिया। पर जो मूल रूप से पीढ़ियों से जो लोग यहाँ पर रह रहे हैं वो आज भी यहीं रह रहे हैं। इनको 2019 में अस्थायी रूप से तीन सेट में अस्थायी सेवा देते हुए बसा दिया और फिर इनको दूसरी बार पलटकर कोई विभाग के अधिकारी वगैरह कुछ नहीं गए और ना इनका निराकरण किया गया। वापस ये यहाँ पर आ गए और मूल गाँव में बसे हुए हैं, पर इनका आज तक निराकरण नहीं किया गया। जब दल प्रभारी और अनुविभागीय अधिकारी द्वारा जो लाभ देना था तो सर्वप्रथम इनको ही देना था, उसके बाद जो बाहर के लोग थे या नीचे बसे हुए थे उनको देना था। अब ऐसे में आनन फानन में जल्दीबाजी में जब पानी भरा तो इन्होंने कुछ ऐसे लोग थे जो मूल निवासी भी नहीं थे राजघाट के और कुछ महीनों से आए हुए थे, उनको भी लाभ दे दिया और जो मूल गाँव में पीडीओस बसे हुए इनको आज तक लाभ नहीं दिया गया। और दूसरी ओर सरकार पर्यटन की बात करती है 2016 में ही इनके जो किसानों के ज़मीनें डूबी है उनके रास्ते बनाकर देने थे, जो टापू ज़मीनें बन रही है, पर उनके रास्ते 2016 में न बनाते हुए आज तक भी नहीं बनाए गए हैं। उनको लाखों रुपए की नुकसान होती है फसलें उनकी, और उनको ना तो कोई सेवाएँ दी जा रही है, नाव लगा कर दी जाती है। इसकी बजाय तो स्थायी रूप से रास्ता बनाकर दिया जाए जिससे किसान अपनी फसलें निकाल सकते हैं और आवागमन हो। यहाँ पर बिलखेड़ा राजघाट के जो लोग हैं इनकी ज़मीनें एकलरा हल्के में उधर लगती है, जहाँ पर रास्ता आज तक नहीं बना है। डूब के पाँच से छः साल हो गए पर रास्ता नहीं बना है। अब बिलखेड़ा के लोग और राजघाट के जो किसान हैं जिनकी ज़मीनें टापू बन रही है तो उनको खेती करने के लिए यहाँ से घूम कर जाना पड़ता है, पर इनके लिए रास्ता आज भी मौजूद नहीं है। यहाँ पर तीन तीन दिग्गज नेता है, कैबिनेट मंत्री है, राज्यसभा सांसद, लोकसभा सांसद, वो भी पर्यटन की बात करते हैं और विस्थापितों पर उनका कुछ ध्यान भी नहीं है। पुनर्वास जो होना चाहिए उस पर कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है उनके द्वारा भी, जो कि जनप्रतिनिधि है ज़िले के और जो मुखिया हैं आज के दौर में यहाँ के, तो उन्होंने इन पर ध्यान देना चाहिए। और सरकार से भी हमारी ये मांग है कि भाई ये सत्रह परिवारों से ऐसा क्या व्यक्तिगत झगड़ा है कि इनका बार बार डूब आती है, इनको यहाँ से अस्थायी रूप से बसा दिया जाता है, वापस ये आ जाते हैं। यहाँ बिजली पानी की व्यवस्था नहीं है, यहाँ पर इनके मवेशियाँ हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं। जब पानी चढ़ता है तो उसके साथ में जंगली या जहरीले जो जानवर होते हैं, मगर है, सांप है, अजगर है, ऐसे कई सारे जहरीले जानवर आते हैं जिससे हानि भी हो सकती है। पर प्रशासन इन पे ध्यान देना चाहिए और इनका पूर्ण रूप से पुनर्वास करना चाहिए।